हेलो ट्रेडर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा मार्केट Analysis Video. देखते हैं निफ्टी और bank nifty में हम कहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं और उसके पीछे का लॉजिक क्या होगा। वीडियो शुरू करने से पहले बात करेंगे फ्राइडे हमने आपके साथ क्या डिस्कस किया था, मार्केट ने किस तरह रिएक्ट किया। यहाँ पे दो एनालिसिस था, मार्केट इतना गिरा है तो अगर यहाँ से बाउंस करता है तो बाइंग करने से अच्छा है कि मार्केट थोड़ा ऊपर जाएगा तो 45,000 के आसपास यहाँ पे एक सेलिंग आ सकती है, या फिर 45,250 के आसपास यहाँ पे एक सेलिंग आ सकती है, राइट। तो एग्जैक्टली मार्केट ने लेवल ये हमने फिबो के बेसिस पे निकाला था, मार्केट ने उसी को रिस्पेक्ट करते हुए 45,000 से हमें अच्छी खासी सेलिंग दिखाई, राइट। अभी हमारे पास देखना है कि मार्केट आगे क्या कर सकता है। सिर्फ फर्स्ट व्यू ऐसा होता है कि मार्केट गिरा है, बाउंस किया, फिर से गिरा, यहीं से बाउंस लेगा तो ये डब्ल्यू पैटर्न बनेगा, फिर यहाँ लो से यहाँ से बाइंग का व्यू रख सकते हैं मार्केट में। दूसरा है मार्केट ने गिरा, रिट्रेसमेंट किया, 23 पॉइंट जो रिजेक्शन है वहीं से इसने फिर से फॉल दिखाया, तो ये और डाउन साइड जाने के चांसेस बढ़ गए, राइट। तो दोनों व्यू हमारे पास है, तो मार्केट का ओपनिंग कहाँ पे होता है और ओपनिंग के बाद कहाँ पे वो कौन से लेवल ब्रेक करता है, दैट इज इंपॉर्टेंट. तो लेट्स से मार्केट फ्लैट खोलता है, डाउन साइड का लो लेवल ब्रेक करता है, तो इस केस में हम सेलिंग करेंगे, लेकिन थोड़ा सेलिंग हमको छोटे क्वांटिटी से करना है। क्यों? क्योंकि देखिए ये वाला लेवल था जहाँ से एक बड़ा ब्रेकआउट आया था, जिसको हमने फ्राइडे के दिन में बात किया था कि यहाँ पे मार्केट सपोर्ट फाइंड आउट कर सकता है, राइट। तो यहाँ पे देखिए ये एक सॉर्ट ऑफ ब्रेकआउट जोन है, लेकिन बाइंग यहाँ से आई थी, तो मार्केट में भी कुछ और एक सौ डेढ़ सौ पॉइंट थोड़ा और नीचे आ सकता है, थोड़ा और फॉल दिखा सकता है, क्योंकि मार्केट को इस लेवल के आसपास आना है। और एकदम नेगेटिव होता है तो मार्केट 44,200 लेवल तक भी आराम से गिर सकता है। लेकिन सेलिंग हम थोड़ा भी कम क्वांटिटी से करेंगे। बाइंग देखिए, बाइंग आप मार्केट यहाँ से जा रहा है तो ये अज्यूम करके नहीं चल सकते कि मार्केट डब्ल्यू पैटर्न ही बनाएगा, क्या पता मार्केट हल्का फुल्का यहाँ तक ऊपर जाके गिरे, राइट। तो ये भी एक पॉसिबिलिटी है। तो इसलिए जब मार्केट यहाँ पे आएगा और 45,000 के आसपास यहाँ पे कुछ ट्रेड करता है, कुछ होल्ड करता है, उसके बाद ही ब्रेकआउट के ऊपर हम बाइंग कर सकते हैं। क्योंकि अगर बाइंग आती है तो सबसे पहले वो 200 टू 50 लेवल जो है गैप जहाँ से क्रिएटेड हुआ है वहाँ तक ट्रैवल कर सकता है, और बहुत ही कंफर्मेशन ज़्यादा है, फिर पॉजिटिव मूवमेंट ज़्यादा रहेगा, तो it can even travel to 45,450 से लेके 45,500 के लेवल, मतलब यहाँ तक भी ट्रैवल कर सकता है। But that too extreme bullish अगर शॉर्ट कवरिंग आती है तो वो वाला केस है, लेकिन नॉर्मली अगर मार्केट यहाँ पे आके होल्ड करता है उस केस पे एक ब्रेकआउट के ऊपर ट्रेड लिया जा सकता है। दूसरा अगर आप बोलते हो इस बीच में बहुत बड़ा रेंज है तो यहाँ पे ट्रेड नहीं करना है क्या? सी देखिए कुछ पैटर्न बनता है तो उसके बेसिस पे ट्रेड लिया जा सकता है, लेकिन इन बिटवीन ट्रेड करना थोड़ा मैं बोलूँगा मत कीजिए। क्यों? क्योंकि अगर आपने फ्राइडे का मार्केट देखा होगा तो मॉर्निंग में 200 पॉइंट ऊपर, फिर 200 पॉइंट नीचे, वापस 200 पॉइंट ऊपर, फिर 400 पॉइंट नीचे, 400 पॉइंट ऊपर, 400 पॉइंट नीचे, सॉर्ट ऑफ ये वाला मोमेंटम हुआ है। तो ये कंप्लीटली वोलेटाइल वाला जोन है। तो यहाँ पे बीच में ट्रेड करके इतना प्रॉफिट, मतलब एक्सपेक्टेशन कम रहेंगे, मार्केट कौन से पॉइंट से रिटर्न मारेगा बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। अगर बहुत अच्छा पैटर्न बनता है उस बेसिस के ऊपर ट्रेड लिया जा सकता है। बहुत अच्छा पैटर्न मतलब कोई भी एक नॉर्मल टेक्निकल पैटर्न, लेकिन वो एटलीस्ट एक घंटे से लेके डेढ़ घंटे तक वो बनना चाहिए, उतना टाइम उसने कंज्यूम करना चाहिए। ऐसे नहीं कि पाँच मिनट में वन मिनट के टाइम फ्रेम पे हो गया और आपने उसके ऊपर ट्रेड लिया, तो वो थोड़ा वहाँ पे आपकी एक्यूरेसी कम मिल सकती है। लेकिन अगर एक से डेढ़ एक से डेढ़ घंटा लगाता है मार्केट एक पैटर्न फॉर्म करने के लिए, फिर उसका ब्रेकआउट देगा तो डेफिनेटली वहाँ पे एक अच्छा मूव आपको देखने मिलेगा। फिर भले वो अप साइड हो डाउन साइड हो, तो उस केस में बीच में ट्रेड करने, वरना आपको बीच में ट्रेड नहीं लेना है। अब बात करते हैं निफ्टी की। देखिए निफ्टी में यहाँ पे भी देखिए, अगर निफ्टी का भी बात करते हैं, ये वन आवर का टाइम फ्रेम है, तो दोनों हमने bank nifty Nifty one hour का टाइम फ्रेम में देख रहे हैं।
ये वाला सॉर्ट ऑफ ब्रेकआउट जोन था, राइट। यहाँ से एक बहुत अच्छा बाउंस आया, अब रिट्रेसमेंट आया यहाँ पे एग्जैक्टली जो निफ्टी उसने एग्जैक्टली सेम फॉलो किया जो हमने प्लान किया था। अब देखिए यहाँ निफ्टी वापस सेम जोन है, जैसे bank nifty में ये जो जोन था एग्जैक्टली सेम जोन आपका निफ्टी में, तो बीच में ट्रेडिंग नहीं करना है। बहुत अच्छा पैटर्न बना, एक से डेढ़ घंटे लगता है पैटर्न फॉर्म करने के लिए, तो उस बेसिस पे ट्रेड लिया जा सकता है। अगर नहीं तो बीच में ट्रेड करना नहीं। देखो सेलिंग आता है तो फिर सेलिंग छोटा क्वांटिटी से करना है, क्यों? निफ्टी थोड़ा यहाँ तक गिर सकता है और सपोर्ट लेवल को बाउंस करके ऊपर निकल सकता है। That is somewhere like sixty points का फॉल हो सकता है, जो कि अच्छा खासा फॉल है, लेकिन कहीं से भी यूटर्न मारे, मे बी यहाँ से भी यूटर्न मार ले, तो वो मार्केट का चॉइस है। तो इसलिए थोड़ा यहाँ पे क्वांटिटी कम रखेंगे और रिस्क टू रिवॉर्ड हमेशा हमको फॉलो करके चलना है। अगर सच्ची में सेलिंग आती है इसलिए लेकिन नीचे सस्टेन करता है तो nineteen thousand five hundred could be the good support, क्योंकि यहाँ से एक सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गया था, तो यहाँ से एक्चुअल बायर्स एक्टिव हुए थे, तो फिर से यहाँ पे बायर्स एक्टिव होने की कोशिश करेंगे। तो एक फर्स्ट लेवल ये था, दूसरा बायर्स का लेवल ये है और तीसरा बायर्स का लेवल ये नीचे वाला है, सॉरी हाँ ये वाला तीसरा है, ये वाला दूसरा और ये वाला फर्स्ट लेवल। तो फर्स्ट लेवल पे मार्केट ने थोड़ा बाउंस दिखाया, लेकिन तुरंत सेलिंग आई है, तो फिर से नीचे आएगा, तो सेकंड लेवल पे फिर से नए बायर्स एक्टिवेट हो जाएंगे। और लास्ट जो है सपोर्ट लेवल 19,230 के आसपास, वहाँ पे मेन सबसे बड़े बायर जिन्होंने इतना बड़ा मूव लाया वो लोग एक्टिवेट हो सकते हैं। ओके, और निफ्टी अगर ऊपर निकलता है, सेम चीज़ bank nifty में जैसे प्लान किया था एग्जैक्टली सेम यहाँ पे bank nifty में, क्योंकि जो चीज़ें बनी है एग्जैक्टली यहाँ पे सेम ही है। तो अगर यहाँ पे bank nifty यहाँ पे आते हैं कुछ होल्ड करता है, उसके ब्रेकआउट आएगा तो ट्रेड लेंगे। ये देखिए गैप फिलिंग के लिए जा सकता है, लेकिन on to be on a conservative mode आपको देखना है कि ये जो गैप, ये जो हाई क्रिएट हुआ है, मतलब जैसे ये गैप डाउन क्रिएट हुआ है उसके बाद जो मार्केट गिरा है वहाँ तक ही हमको टारगेट रखना है, जो कि somewhere like I guess forty points का भी आता है, हाँ राइट, फिफ्टी पॉइंट्स का आता है, विच इज़ सफिशिएंट टारगेट। अगर आपका स्टॉप लॉस वहाँ पे पंद्रह से बीस रुपये का आता है, उसके अगेंस्ट फिफ्टी पॉइंट्स का भी अगर आपको टारगेट मिलता है मोर देन सफिशिएंट है। लेकिन मार्केट को यहाँ पे होल्ड करना चाहिए, उसके बाद जब ब्रेकआउट आएगा तब ट्रेड ले सकते हैं। क्यों? ये एक टाइम हुआ टेस्ट, ये सेकंड टाइम टेस्ट, ये थर्ड टाइम टेस्ट, फिर मार्केट फोर्थ टाइम आएगा और सॉर्ट ऑफ डब्ल्यू पैटर्न भी बन जाएगा उस केस में, ठीक है। तो निफ्टी bank nifty में ऑलमोस्ट सेम चीज़ है, लेवल्स के ऊपर ट्रेड करना है, बाकी यहाँ पे ज़्यादा कुछ देखना नहीं है क्योंकि ये बीच वाला जोन थोड़ा सा वोलेटाइल है, तो संभल के काम करना है। ओके, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you so much for watching.